Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. संसद पर हमला हुआ था। आपको पता होगा कि 13 दिसंबर 2001 को संसद पर आतंकी हमला हुआ था। उसकी बरसी मनाई जा रही थी 13 दिसंबर 2023 को और फिर से उस पर हमला हुआ है संसद पर, जो कि सबसे सुरक्षित स्थान माना जाता है। और ये आतंकवादी हमला तो नहीं था, लेकिन उस रूप का हो भी सकता था। लोकतंत्र में संसद को एक मंदिर की संज्ञा दी गई है और सबसे सुरक्षित स्थान इसे माना जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं सुरक्षा में चूक हुई है और जिसका जो खामियाजा है वो पूरे देश ने शर्मसार होकर भुगता है। पूरे वर्ल्ड मीडिया ने इसको दिखाया है कि किस तरीके से संसद में चूक हुई है। संसद भवन का ये मामला है और साल 2001 की बरसी मनाई गई, दो मिनट का मौन रखा गया और उसके बाद ये सारी कार्रवाई वहाँ पर हो गई। 13 दिसंबर 2023 को अचानक से कुछ शख्स विजिटर गैलरी से लोकसभा के अंदर बेंच पर कूद कूद गए थे और उन्होंने स्प्रे करना शुरू कर दिया था। तो इस पूरे मामले को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही पुरानी संसद और नई संसद के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पर जो पिक देख रहे हैं आप, यहाँ पर दो पिक हैं, नई संसद की और पुरानी संसद की। पुरानी संसद का जो इतिहास है वो लगभग 100 वर्ष का है और नई संसद जो है वो 2023 में, उसका मई 2023 में ही उद्घाटन हुआ है। इसका शिलान्यास रखा गया था 2020 में और ये रिकॉर्ड समय तीन, मात्र तीन साल में बनकर तैयार हुआ है। तो इसकी डिटेल हम लास्ट में देखेंगे, लेकिन जो ये संसद पर हमला हुआ है इससे पहले भी 2001 में ये हमला हुआ था, 13 दिसंबर 2001 में। और इसमें आतंकवादी जो थे वो हथियारों से लैस थे, जिसमें कि लश्कर तोयबा और जैश ए मोहम्मद का ये ज्वाइंट ऑपरेशन था इंडियन पार्लियामेंट पर। हालाँकि वे बहुत अंदर तक पहुँच भी गए थे आतंकवादी, लेकिन हमारे सुरक्षाकर्मी ढाल बने और उन्होंने अपने देश के लोकतंत्र को शर्मसार होने से बचाया। बहुत लोगों की उसमें जान जा सकती थी, जिसको हमारे सुरक्षाकर्मियों ने अपने प्राण देकर उसको बचाया था संसद के सांसदों को। तो फिर से ऐसा ही हमला हुआ है और उस समय कुछ मीडियाकर्मी भी इसमें मारे गए थे। तो आप जैसा पिक में आप देख रहे हैं तो संबोधन वहाँ पर चल रहा था और प्रश्नकाल चल रहा था, तभी विजिटर गैलरी से दो लोग बेंच पर कूदे और उन्होंने स्प्रे करना शुरू कर दिया। ये स्प्रे जो था वो कलर्ड स्प्रे था और हालाँकि कुछ सांसद भी उनकी तरफ भागे और उनको पकड़ने की कोशिश की गई। इसमें कुछ जो अराजक तत्व थे, यानी कि जो जिन्होंने इस कार्य को अंजाम दिया है, वो बाहर भी थे। बाहर भी दो लोग को गिरफ्तार किया गया और अंदर भी दो लोग को इसमें गिरफ्तार किया गया था। टोटल छह लोग की इसमें गिरफ्तारी हुई है। अब प्रश्न ये उठता है कि इतनी सेफ जगह, इतनी सेफ जगह में ये आतंकवादी हमला हुआ कैसे? सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है।
तो इसके बारे में हम ये जानते हैं कि किस तरीके से आप विजिटर्स पास के थ्रू जो ये लोग गए थे उन्हें ये विजिटर पास मिला कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए जानना है ये। देखिए, इसमें अगर आपको संसद में एंट्री करनी है, विजिटर्स के तौर पर आपको जाना है, तो इसमें सांसद की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आपके जो क्षेत्र के सांसद हैं वो एक लिखित ज्ञापन देंगे और उसमें वो ये बताएंगे कि वो आपको व्यक्तिगत रूप से जानते हैं, तभी आपको विजिटर्स पास अलाउ किया जाता है। कोई भी सांसद किसी ऐसे व्यक्ति के लिए विजिटर पास का आवेदन कर सकता है जिसको व्यक्तिगत रूप से जानता है। ये यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है। तो इसी के तहत ये भी हुआ। और नियम की अगर हम बात करें तो नियम 386 और नियम 387 दो रूल हैं। इस अगर हम नियम 386 की बात करें तो इसके तहत संसद की बैठकों के दौरान सदन के उन हिस्सों में विजिटर्स का प्रवेश जो सदस्यों के विशेष उपयोग के लिए आरक्षित है, यानी कि 386 जो है उसके माध्यम से कोई भी विजिटर्स बन सकता है। हाँ, सांसद की परमिशन लेना जरूरी है। उसके बाद अगर आपको परमिशन सांसद द्वारा मिल गई है तो आपको एक दिन पहले, संसद की कार्रवाई के एक दिन पहले चार बजे तक आवेदन केंद्रीय टीम के पास कर देना होगा, यानी संसद की केंद्रीय टीम के पास कर देना होगा और वो अगले दिन आपको बुलाएंगे। घंटों का जो निर्धारण होता है और दिन का निर्धारण ये केंद्रीय टीम निर्धारित करती है। और नियम तीन सौ सतासी के तहत आपको किसी भी समय किसी भी समय विजिटर्स गैलरी से हटा भी दिया जा सकता है। तो ये दो नियम हैं जो आप जान, आपको जानना चाहिए। विजिटर्स के लिए जो प्रक्रिया है वो है कि आम नागरिकों इसमें प्रवेश कर सकते हैं और संसद की कार्रवाई को देख सकते हैं। इसमें सांसदों को घोषणा पत्र देना होता है, अतिथि को वेरीफाई करना होता है कि हाँ मैं उसे व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ। विशेष दिन के लिए या निश्चित घटनों के लिए, घंटों के लिए ही ये जारी किया जाता है। विजिटर्स जो हैं वो अपना फ़ोटो पहचान पत्र के साथ ही उनको प्रवेश दिया जाता है। लोकसभा में दो प्रकार की दर्शक दीर्घा होती है। देखिए, एक सार्वजनिक और दूसरी अध्यक्ष की गैलरी। सार्वजनिक में जो सांसदों के द्वारा आते हैं और जो अध्यक्ष की गैलरी होती है उसमें अध्यक्ष के पास आप बैठ सकते हैं, यानी उनकी तरफ वो लॉबी होती है। तो इसी तरीके का कुछ ये परमिशन लेके आए थे और इसमें ये इन्होंने कार्रवाई को अंजाम दिया। इसमें चार लोग विजिटर्स, अधिकतम चार लोग विजिटर्स बनाए जा सकते हैं। हालांकि पूरा जो घटनाक्रम था वो काफ़ी हॉरिफाइंग था और इसमें किसी की जान भी जा सकती थी। अब आप ये सोचिए, अगर इन्होंने कलर्ड जो आंसू गैस ले रखा था उसकी जगह पर अगर इन्होंने ग्रेनेड लिया होता या कुछ ए के सैंतालीस या फिर आ, कोई राइफल ली होती तो उसमें किसी कम से कम ये दस बारह लोग को मार सकते थे, जो एक बहुत बड़ी क्षति होती। तो ये समझ में अब शायद संसद को आया होगा, वहाँ की सिक्योरिटी को आया होगा कि कितनी बड़ी चूक है। हालांकि जब ये सिक्योरिटी से क्रॉस कर रहे थे, सिक्योरिटी चेक इनका हुआ, लेकिन ये जो स्प्रे ले गए थे वो इन्होंने शूज़ में छुपा रखे थे। तो जाहिर सी बात है सुरक्षा कर्मियों ने ये चूक करी और आठ सुरक्षा कर्मियों को इसमें निलंबित भी किया गया है।
लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न है कि संसद में इतनी बड़ी चूक हुई कैसे, आगे के लिए क्या इसमें प्रावधान होगा। हालांकि फ़िलहाल में विजिटर्स पास को पूरी तरीके से रोक दिया गया है। और इसमें अब हम ये जान लेते हैं कि जो संसद है उसका इतिहास क्या है। देखिए, जो पुरानी संसद है उसका उद्घाटन 18 जनवरी 18 जनवरी 1927 को हुआ था और उस उस समय जिन्होंने इसका उद्घाटन किया था वो तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन थे। और उस समय इसकी लागत आई थी पुरानी संसद की तिरासी लाख रुपए लगभग लागत आई थी। और ब्रिटिश आर्किटेक्ट थे सर एडविन लुटियंस और हार्बर्ट बेकर। इन्होंने 1921 से 1927 तक लगभग छः साल में इसका निर्माण किया था। वर्तमान उस समय इसे काउंसिल हाउस बोला गया था। जब देश आज़ाद हुआ तो इसे संसद नाम रख, इसका संसद नाम रखा गया। अब जो नई संसद की बात कर लेते हैं, इसकी जो आधारशिला है वो 10 दिसंबर 2020 को रखी गई थी और इसका जो लागत है लगभग 1200 करोड़ रुपए इसकी लागत आई थी। और टाटा जो कंपनी है उसने ही इसका निर्माण किया था। निर्माण राशि हालांकि 912 करोड़ रुपए रखी थी, रखी गई थी, लेकिन वो बनते बनते 1200 करोड़ पहुंच गई। इसका नाम जो है वो संविधान सदन दिया गया है और 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो आपको क्या लगता है जो संसद में चूक हुई है, आप इस पर विचार अपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से व्यक्त कर सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।